नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल apna stock market में। तो फ्रेंड बात करेंगे यहाँ पे केमिकल स्टॉक की। अभी कुछ दिन पहले आईपीओ आया था और आईपीओ के अंदर जैसा रिस्पांस मिला था वैसी लिस्टिंग स्टॉक के अंदर नहीं होते हुए देखने को मिली। अब कई सारे लोगों के यहाँ पे कंसर्न हो सकते हैं कि इस स्टॉक में क्या किया जाए, पर यहाँ पे क्या चीज करनी है, किस चीज से बचना है, उसके ऊपर यहाँ पे बात करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करना मत भूलिएगा। फर्स्ट टाइम विजिट किया तो सब्सक्राइब भी कर ली जरूर कर लीजिएगा। कुछ और वीडियोस यहाँ पे आपके दिन को आज आते हुए देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड बात कर रहे हैं हम JG Chemicals की, एक ऐसी कंपनी जो अपने जो प्रोडक्ट्स बनाती है उसमें मार्केट लीडर है। आईपीओ अच्छे से सब्सक्राइब हुआ था, बहुत सारे लोगों का आईपीओ लगा भी, मगर यहाँ पे लिस्टिंग वैसी नहीं हुई जैसी एक्सपेक्टेड थी। कंपनी की बात करें जिंक ऑक्साइड और जिंक सल्फेट के अंदर का प्रोडक्शन करती है, जिसमें जिंक ऑक्साइड की बात करें तो मार्केट लीडर है और इस हिसाब से तीन फैसिलिटी है, मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज है, और उस मैन्युफैक्चरिंग मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज के अंदर जिंक ऑक्साइड की जो प्रोडक्शन है वो 60,000 MTPA है। वहीं पे 10,000 MTPA zinc sulphate का प्रोडक्शन कंपनी करती है। 50 से ज्यादा ग्लोबल कस्टमर हैं, 10 से ज्यादा कंट्री के अंदर इनकी प्रेजेंस है। और यहाँ पे देखें, we are the only Indian zinc oxide producer which has IATF certification, we have also follow ISO standard. यानी कंपनी ने यहाँ पे अबाउट अस में काफी अच्छी खासी इंफॉर्मेशन दे रखी है और क्यों ये कंपनी यहाँ पे अच्छी है, क्यों किस क्षेत्र में प्रोडक्शन सबसे ज्यादा है, उसके बारे में कंपनी ने यहाँ पे मेंशन किया है। जिंक ऑक्साइड के बारे में जैसा कि आपने बताया, इसका जो मेनली यूज होता है वो रबड़, पेंट्स, कॉस्मेटिक्स, इसके अलावा जो सेरेमिक्स होते हैं उसमें एग्रीकल्चर एनिमल फीड्स के अंदर, स्पेशलिटी केमिकल्स के अंदर और फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के अंदर इसका यूज होता है। और ये सारी इंडस्ट्री देखें तो ग्रो करने वाली इंडस्ट्री है, या रबड़ की बात करें, पेंट्स की बात करें, कॉस्मेटिक की बात करें, हर इंडस्ट्री के लिए जहां भी ये यूज होता है, इसकी एप्लीकेशंस यूज होती है, यानी कि इसका जो प्रोडक्शन, जो प्रोडक्ट यूज होता है उसका जो मार्केट है काफी ज्यादा बड़ा है। तो इस हिसाब से देखें तो ये 10 टॉप मैन्युफैक्चर ग्लोबल्स, यानी कि पूरी दुनिया में बात करें तो टॉप 10 मैन्युफैक्चरर्स में ये कंपनी आती है। कंपनी के प्रमोट ये सारी चीजें तो होंगी, पर यहाँ पे पैसा कितना बना के देगा स्टॉक या नहीं, उनको थोड़ा सा समझ लेते हैं। कंपनी की आज की बात करें 192.30 पे स्टॉक की क्लोजिंग हुई, 1.16% की गिरावट मार्केट के अंदर इस स्टॉक के अंदर देखने को मिली। आज मार्केट में भी प्रेशर था। पिछले पांच दिन की बात करें 60% से ज्यादा गिरावट। एक महीने पर नहीं जाएंगे, जहां से लिस्टिंग हुई वहां पे जब स्टॉक देखें तो वहां से अभी डाउन है, यानी कि बहुत ज्यादा प्रॉफिट देखने को नहीं मिला है। अगर कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, कंपनी की चीजों को देखें, थोड़ा समझ लेते हैं। दो सौ तेरह रुपये फिफ्टी वीक टू वीक हाई है, एक सौ अस्सी रुपये लो है। और स्टॉक की आज की अगर बात करें तो अड़सठ हजार का वॉल्यूम ट्रेड हुआ, अड़सठ हजार चार सौ तिहत्तर शेयर की, अट्ठाईस हजार चार सौ तिहत्तर शेयर की डिलीवरी देखने को मिली। डिलीवरी परसेंटेज थी forty one point seven four. वहीं पे एनएससी और बीएससी का अगर डेटा आप मिला के देखेंगे तो इसमें जो वॉल्यूम था वो बहुत ज्यादा देखने को नहीं मिला, केवल चार लाख का वॉल्यूम देखने को मिला है। अभी हाल फिलहाल लिस्ट हुआ है तो वॉल्यूम धीरे धीरे यहाँ पे आता रहेगा जाता रहेगा। बाकी अगर बात करें लॉक इन पीरियड वगैरह होंगे उसकी एक अलग इंफॉर्मेशन देखने को बाद में मिलेगी। फ्रेंड अगर कंपनी के और पॉइंट ऑफ व्यू पर जाए तो मार्केट कैप है सात सौ बावन करोड़ का। स्टॉक का पी इंडस्ट्री के पी से काफी ज्यादा अभी इनलाइन है, यानी कि कम है, 13.8 का है, जबकि इंडस्ट्री का पी 31 का है। वहीं पे बात करें इस स्टॉक पे कर्जे की तो 70 करोड़ का कर्जा है, 6 का पित्रोस्की स्कोर है। डिविडेंड यील्ड वगैरह अभी देखने को नहीं मिलेगी क्योंकि कंपनी अभी हाल फिलहाल ही लिस्ट हुई है, नंबर उसके बाद उन्होंने प्रेजेंट नहीं किए। सेल्स की बात करें सितंबर 2022 की सेल्स यहाँ पे हाफ ईयरली सेल्स देखने को मिल रही है। वहीं पे अगर बात करें इनकी normal year to year sales की पिछले चार साल की, तो इंक्रीमेंट ही होता हुआ देखने को मिला है। प्रॉफिट के अंदर भी अच्छा खासा जंप देखने को मिला है। मार्च 2020 में तीन सौ अट्ठानवे करोड़, उसके बाद चार सौ चौंतीस करोड़, छह सौ ग्यारह करोड़ और सात सौ बयासी करोड़। वहीं प्रॉफिट की बात करें ये भी इंक्रीज वाटर में है, चौदह, उनतीस, तैंतालीस और सत्तावन करोड़। तो ये एक ऐसी कंपनी है जिसमें क्वार्टर क्वार्टर ईयर बेसिस पे आपको ग्रोथ देखने को मिल रहा है। इसके अलावा कंपनी की अगर बात करें कंपनी पे कर्जा कितना है, क्या सारी चीजें हैं, तो वो चीज यहाँ पे देखने को भी मिल रही है। कंपनी पे एक सौ छिहत्तर करोड़ के रिजर्व है जो इंक्रीज हुए हैं, कर्जा यहाँ पे कम हुआ है, सेवेंटी करोड़ का कंपनी के ऊपर कर्जा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न अभी के हिसाब से जो देखने को मिल रहा है, जिसमें प्रमोटर्स की हिस्सेदारी 71%, एफ आई की हिस्सेदारी 7.1, डीएस की हिस्सेदारी 5.4 और पब्लिक की हिस्सेदारी है यहाँ पे 16.50% की। अब इन डीआईज वगैरह में देखें तो यहाँ पे एसबीआई जनरल इंश्योरेंस कंपनी का स्टेक है 1.34% और इसके अलावा ग्लोबल फंड्स जो इंडियन इक्विटी की कंपनी की है उसका यहाँ पे स्टेक है 1.23%। इकसठ हजार के आसपास यहाँ पे शेयर होल्डर है, तो जिनका जनरली आईपीओ में नंबर आया होगा वो लोग यहाँ पे देखने को जनरली मिल रहे हैं। अब सवाल यह है कि चलो आईपीओ को साइड में रख दें, इस स्टॉक के अंदर अभी तक जितनी भी फंडामेंटल देखते हैं तो मेरे हिसाब से उसके फंडामेंटल की वैल्यू टेन एट आउट ऑफ टेन देखने को मिल रही है। कंपनी के यहाँ पे नंबर्स अच्छे हैं, कंपनी का प्लान अच्छा है, कंपनी ग्लोबली प्रेजेंस अच्छी है, मैन्युफैक्चरिंग है, ग्लोबली लीडर है और इंडिया के अंदर बात करें तो सबसे ज्यादा प्रोडक्शन ये कंपनी अपने क्षेत्र के अपने प्रोडक्ट करती है। तो इस हिसाब से मेरे हिसाब से यहाँ पे एक अच्छा खासा मौका है। और जैसा कि मैंने कई चीज़ों को पहले भी डिस्कस किया पहले की वीडियो में कि पहले तीन महीने में मार्केट सबसे ज़्यादा गिरता है, पिछले दस में से आठ, आठ सालों में गिरा है दस में से, और वहां पे रिकवरी बाद में आती हुई देखने को मिलती है। केमिकल स्टॉक्स है डेफिनेटली इसमें एक जंप आता हुआ देखने को मिलेगा। मेरे हिसाब से 180 के स्टॉप लॉस के साथ अगर आप जाते हैं तो ये स्टॉक आने वाले टाइम में आपको मल्टीबैगर रिटर्न देने की पूरी काबिलियत रखता है, क्योंकि कंपनी के फंडामेंटल्स काफी अच्छे हैं। आपके पास स्टॉक है, किसी भी प्राइस पर अगर खरीदा है तो यहाँ पे होल्ड कर सकते हैं। मुझे पर्सनली लगता है 200 को ब्रेक करने के बाद स्टॉक में एक नई रैली दोबारा से आती हुई देखने को मिलेगी। अभी थोड़ा प्रेशर मार्केट का है तो मार्केट के प्रेशर में अप्स एंड डाउन देखने को मिल सकते हैं, तो अपने स्टॉप लॉस को जरूर सस्टेन रखिएगा। इसके अलावा किसी भी डाउनफॉल में इस स्टॉक के अंदर एंट्री ली जा सकती है। स्टॉक के फंडामेंटल बाकी आईपीओ जो अभी हाल फिलहाल आए उनके मुकाबले मैंने कंपेयर किए तो इसके काफी ठीक ठाक देखने को मिल रहे हैं, प्लस ग्रोथ के चांसेस भी काफी ज्यादा है। कंपनी की तरफ से अभी अपडेट्स आनी शुरू होंगी तो जो भी इंफॉर्मेशन आएगी वो हमेशा की तरह आपके साथ शेयर करूंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। कोई भी सवाल है कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हो, उसका आंसर मैं जरूर दूंगा। तो मैंने अभी के लिए इतना ही, चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिएगा। Thank you so much watching this video, take care, bye bye.